फ्रेंड्स, ये है kerosene, ये है diesel, ये सब देख रहे हो आप, ये है Chain Cleaner स्प्रेज और ये जो आप देख रहे हो ये है WD-40। सवाल ये है कि हमारे bike के chain को इन चारों में से सबसे अच्छी तरह से क्लीन कौन सा प्रोडक्ट करता है, chain clean के लिए हमें किसे यूज़ करना चाहिए, किसे यूज़ नहीं करना चाहिए, इसी चीज़ को आगे इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकली शो करने वाला हूँ। अपने इस bike में सब कुछ मैं आपको शो करने वाला हूँ। देखो सब कुछ मैंने यहाँ पे रेडी कर लिया। यहाँ पे आप देख लो, चूंकि इस bike में डबल स्टैंड नहीं है तो मैंने यहाँ पे आप देख लो यहाँ पे कि मैंने यहाँ पे G Roller को लगा रखा जिससे कि पीछे का चक्का जो वो घूम जाता है। वैसे मैं आपको एक सीक्रेट बॉक्स जो है मेरा वो खोल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे कभी मैंने आपको शो नहीं किया, मैं आपको दिखा देता हूँ, इसे खोल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आपको बहुत सारे प्रोडक्ट्स देखने को मिल जा रहे हैं। ये सारे प्रोडक्ट को मैं ऑनलाइन खुद से पैसे लगा के मंगाता हूँ, इनको पर एक्सपेरिमेंट करता हूँ, उनके ऊपर वीडियोस बनाता हूँ और जो सा प्रोडक्ट सही होता है वो मैं आपको बताता हूँ कि अच्छा है, बाकी बताता हूँ ख़राब है। वैसे इनमें से जो भी यूजफुल प्रोडक्ट है इन सब का जो बाइंग लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर आप इन प्रोडक्ट्स को चेक कर सकते हो। फ्रेंड्स चलिए शुरुआत करते हैं इस kerosene के साथ। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आज का ये वीडियो चेन क्लीनिंग का जो प्रोसेस सही तरीका जो होता है, जो लुब्रिकेशन का सही तरीका होता है, इसके ऊपर में बिल्कुल भी नहीं है। इसके ऊपर हम चैनल पर डिटेल वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप इस चक्कर में नहीं रहे। हम बात करने वाले हैं कि किससे हमें बेहतर क्लीनिंग मिल जाता है। अब फ्रेंड देखो, इस स्प्रे बॉटल में मैंने kerosene डाल दिया। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा एक्सपेरिमेंट किस तरह से होने वाला है। तो मैं क्या करने वाला हूँ कि chain आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है bike का, तो मैं chain का एक एक सेक्शन, मान लो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक का सेक्शन, इस सेक्शन को पहले अभी मैं kerosene से साफ करने वाला हूँ, फिर मैं chain को आगे करूँगा और बाकी जो प्रोडक्ट है उससे साफ करूँगा। फ्रेंड जब तक मैं यहाँ पे स्प्रे कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो में कमेंट करें और बताएं कि आपको क्या लगता है कि चारों में से सबसे अच्छे तरीके से जो chain को क्लीन है वो कौन सा प्रोडक्ट करेगा। वैसे जो kerosene होता है इसे बहुत से लोग मिट्टी का तेल भी बोलते हैं, किरासन तेल भी बोलते हैं, तो आपके यहाँ पे इसे क्या कहा जाता है ये आप इस वीडियो में कॉमेंट ज़रूर से करें। तो देखो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से स्प्रे कर दिया। यहाँ पे आप देखो नीचे दिखाता हूँ आप यहाँ पे कि गंदगी जो आपको देखने को मिल रही है, ये गंदगी जो इसके अंदर से निकल रही है। तो मैंने पर्टिकुलरली अभी क्या किया है कि सिर्फ इसी सेक्शन में, आपने देखा भी कि मैंने इस सेक्शन में ही जस्ट स्प्रे किया है। अब इसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, इसे क्लीन करने वाला हूँ। क्लीनिंग के लिए मैं ये देख लो आप, इस तरह का जो क्लीनिंग ब्रश खास करके chain के लिए आता है, इसका यूज़ करने वाला हूँ। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बहुत, बहुत सारे वीडियो में मैंने आपको बताया भी है कि इससे क्या होता है कि थ्री वेज है तो अच्छी तरह से जो chain है वो क्लीन हो जाता है। तो फटाफट से मैं क्या करता हूँ, chain को क्लीन कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देखो कि मैंने एक बार ब्रश को चलाया, देखो कितना गंदगी यहाँ पे निकलता है, आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है। जैसे मैं स्प्रे करते जा रहा हूँ तो गंदगी देखो कितना निकल रहा है और आपको chain अभी क्लीन दिखाई दे रहा है। अब फ्रेंड्स इन लिंक्स में आप देखो, ये मैंने kerosene से साफ किया है, मैं आपको जस्ट इनके बीच का डिफरेंस दिखाता हूँ। इस तरफ आप देख लो, ठीक है, तो ये पोर्शन जो कि पहले से गंदा था वो किस तरह से दिखाई दे रहा है, और ये जो पोर्शन आप देख लो जो मैंने अभी साफ किया वो आपको किस तरह से दिखाई दे रहा है। आपको अंतर साफ दिख रहा है कि kerosene से जो chain है वो किस तरह से साफ होता है। खैर अभी तो एक्सपेरिमेंट अभी और आगे बढ़ने वाला है, तो सिर्फ kerosene की बात हुई। अब मैं क्या करूँगा, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड मोड में मैं बिना कोई कमेंट्री किए हुए जस्ट तीनों प्रोडक्ट से मैं फटाफट से जो बाकी के आगे के लिंक से उन्हें साफ करता हूँ, फिर देखता हूँ कि चारों में कौन से बेहतर है। अब आप यहाँ पे देख लो, ये मैंने diesel से साफ़ किया, किस तरह का क्लीनिंग है ये आपको यहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि ये लिंक कितने क्लीन हुए हैं। फ्रेंड्स यूजुअली Chain Clean करने के लिए मैं मोटुल के इस Chain Cleaner स्प्रे का यूज़ करता हूँ, लेकिन ये अभी ख़त्म हो चुका है। और ये जो आप यहाँ पे देख रहे हो ये मुझे सर्विसिंग के टाइम पे BMW का मेरा bike है तो वहाँ मिल गया था। खैर मैं इसका भी यूज़ नहीं करूँगा, बहुत से लोग कमेंट करेंगे कि भाई ये ज़्यादा प्रीमियम होगा, चलो इसको भी हटा दो, मोटुल को भी हटा दो, ये सस्ता है अच्छा भी है, चलो मैं इसका यूज़ कर लेता हूँ। वैसे इनका भी जो बाइंग लिंक्स है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं फटाफट से क्या करता हूँ कि यहाँ से यहाँ तक इसे स्प्रे कर देता हूँ।
वीडियो में आगे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि chain को क्लीन करने के बाद chain का लुब्रिकेशन किससे करना चाहिए, किससे नहीं करना चाहिए और कितने किलोमीटर के बाद chain में ल्यूब को डालना चाहिए।
अब यहाँ पे आप देख लो, ये 1 2 3 4 ये जो कुछ लिंकेजेस है जहाँ पे मैंने जो स्प्रे है उससे साफ़ किया है। अब बगल में देख लो गंदगी किस तरह का दिखाई दे रहा है आपको, ये गंदगी है और ये साफ़ मैंने अभी किया है तो इसने इतना क्लीन किया। अब फाइनली बारी है, फाइनली हमारा जो आखिरी प्रोडक्ट है ये जो आप देख रहे हो ये है WD-40। चलिए इससे भी एक पोर्शन को हम लोग साफ़ कर लेते हैं। फाइनली आप देख लो कि ये जो क्लीनिंग है वो हमें WD-40 से मिली है। चलिए अब मैं chain को रोल करता हूँ। मैं यहाँ chain को घुमा रहा हूँ, आपको यहाँ पे दिखाई देगा कुछ पोर्शन ऐसे आएंगे जहाँ पे chain आपको क्लीन दिखाई देगा, कुछ पोर्शन ऐसे आएंगे जहाँ पे वो गंदगी जहाँ पे मैंने साफ नहीं किया है। अब आप चूंकि चार अलग अलग प्रोडक्ट्स मैंने साफ किया है तो क्या आप ये देख के बता पाओगे कि कौन ज़्यादा क्लीन है कौन ज़्यादा क्लीन नहीं है? ये आपको बताने में मुश्किल होगा। क्या आप ये बता सकते हो कि किस प्रोडक्ट की वजह से जो अंदर का सफाई है वो बेहतर हुई, किसकी वजह से नहीं हुई है? ये भी आपको बताने में यहाँ पर मुश्किल हो सकती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो। लेकिन मुझे मुश्किल नहीं होगी क्योंकि यही मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि कौन सा प्रोडक्ट chain के लिए ज़्यादा बेहतर है, वो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ।
अब फ्रेंड्स देखो, kerosene का जो केमिकल स्ट्रक्चर होता है इसमें पैराफिन, नेफ्थिन जैसे कंपाउंड प्रेजेंट होते हैं और ये compound as a anti rust agent काम करते हैं, जंग से बचाते हैं, साथ ही इनमें क्लीनिंग की प्रॉपर्टी भी होती है। diesel की बात कर लो तो वहां पे भी हाइड्रोकार्बन मॉलिक्यूल्स होते हैं जहां पे पैराफिन, नेफ्थिन प्रेजेंट होता है। साथ ही अगर चेन क्लीनिंग स्प्रे की बात की जाए तो वहां पे तो ये प्रेजेंट होना ही होना है क्योंकि इन्हें बनाया ही जाता है chain को क्लीन करने के लिए। WD-40 में भी एंटी रस्ट प्रॉपर्टीज होती है और यहाँ पे भी क्लीनिंग एजेंट को दिया जाता है। मेन सवाल देखो यहाँ पे ये निकल कर आता है कि आज के टाइम पे जो bike होते हैं वहां पे एक तरह का chain को नहीं दिया जाता है। नॉर्मल chain भी होता है जहां पे क्या होता है कि chain के लिंक मेटल टू मेटल आपस में कनेक्टेड होते हैं। यहाँ पे सील्ड chain को भी दिया जाता है जहां पे क्या होता है कि X-रिंग या O-रिंग का है वहां पे यूज किया जाता है और ये मेटल के जो लिंक है इनके बीच में प्रेजेंट होते हैं। तो सीधा सीधी सवाल ये है कि भाई वो कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जिनके वजह से chain को नुकसान नहीं हो, chain को क्लीन सभी करते हैं, kerosene भी करता है, diesel भी करता है, जो स्प्रे वो भी करता है, WD-40 भी करता है, ये सब करते हैं। सवाल है कि क्या इनमें से कोई, इन चारों में से कोई भी ऐसा प्रोडक्ट है जो chain के X-ring या O-ring या chain का जो लिंक है नॉर्मल वाला उसे नुकसान पहुंचाता है कि नहीं पहुंचाता है। सीधा सीधी बात यह है कि आज के टाइम पर शायद आपको बहुत से लोगों को नहीं पता होगा कि जब आप अपनी गाड़ी के इंजन का काम कराते हो तो मैकेनिक भी जो इंजन के पार्ट्स खुल के निकल कर आते हैं उन्हें भी diesel से साफ करते हैं, पेट्रोल से साफ करते हैं, kerosene से साफ करते हैं। वो लोग स्प्रे का यूज़ नहीं करते क्योंकि वो महंगा होता है, वो WD-40 वगैरह का ज़्यादातर यूज़ नहीं करते, कहीं कहीं पे यूज़ करते हैं। तो इन शॉर्ट मैं आपको बताना चाहूँ कि chain की क्लीनिंग की अगर बात की जाए तो जस्ट आपका चॉइस होने वाला है, आपकी मर्जी। kerosene मिल रहा है उससे कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। diesel है उससे कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। स्प्रे है, पैसा लगाना है, स्प्रे वगैरह खरीदना है या WD-40 वगैरह है, आप उसे लगा लो, उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इनके वजह से chain को किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होता है। ये जो सिर्फ वहां में बहुत से लोग आप सुन लेते हो कि भाई kerosene से मत करो, diesel से मत करो, ये सब बकवास बातें, पैसे नहीं लगाना है, kerosene diesel सस्ता है, आप उससे कर लो या फिर स्प्रे वगैरह को आप यूज कर सकते हो। किसी के मन में किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहे, इसलिए मैंने चारों से अपने ही bike में, इस bike में करके दिखा दिया। तो बहुत से लोग कमेंट करने लगते हैं कि खुद तो यूज़ करते नहीं होंगे और हमें राय दे रहे हैं, तो मैंने अपने bike में भी चारों को स्प्रे करके दिखाया, कोई नुकसान नहीं होता और मैं पहले से भी इन्हें यूज़ अपनी बाकी गाड़ियों में कर रहा हूँ। अब chain के लुब्रिकेशन की बात करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, chain को क्लीन करने के बाद जब लुब्रिकेट करने की बात हो तो मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि जो इंजन से निकला हुआ जो जला हुआ मोबिल होता है, जो जला हुआ इंजन ऑयल होता है, जो यूज्ड इंजन ऑयल होता है, उसे ही डालते हैं। इंजन ऑयल chain के लिए नुकसानदायक होता है, चाहे वो यूज्ड हो चाहे आप नया इंजन ऑयल क्यों डाल रहे हो, ये मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। ये बहुत ज़्यादा डस्ट को, डेब्रीज को, गंदगी वगैरह को अट्रैक्ट करता है, जिससे chain के लिंक जो है वो खराब होते हैं, chain में जो रस्टिंग का चांसेस वो भी बढ़ जाता है। साथ ही यहाँ पे क्या होता है कि chain का ढीला होने का शिकायत देखने को मिलता है, जो X-ring है, O-ring है, वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करने लगते हैं। मैं वो रिकमेंड नहीं करूंगा। ग्रीस बहुत से लोग यूज करते हैं, लेकिन ग्रीस भी बहुत ज़्यादा गंदगी वगैरह डस्ट को अट्रैक्ट करता है। सस्ता होता है गियर ऑयल, आप चाहो तो गियर ऑयल को खरीद लो, बहुत सस्ता मिल जाता है, आप उसे यूज़ कर सकते हो। या फिर मैं रिकमेंड करने वाला हूँ कि मैं खुद अपने बाइक्स वगैरह में यूज़ करता हूँ इस तरह का जो chain का प्रॉपर ल्यूब होता है, तो ल्यूब कम से कम एटलीस्ट आप यूज़ करो, इसे खरीद लो, ये काम का है। इनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और सही तरीके से अगर आप chain को क्लीन करने के बाद ल्यूब डाल दोगे तो इससे chain का लाइफ बढ़ जाता है और chain सीधा सीधी आपके bike की माइलेज के साथ भी कनेक्टेड होता है। तो chain को अच्छी तरह से क्लीन और लुब्रिकेट रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब बात करें कब क्लीन करना चाहिए, कब लुब्रिकेशन करना चाहिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखो डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ chain के कंडीशन के ऊपर में। फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि कम से कम आपको 500 किलोमीटर के आसपास चेक करना चाहिए कि ल्यूब डालने का नौबत है कि नहीं है, chain बहुत ज़्यादा ड्राई आउट नहीं हो गया। फिर भी 500 से लेकर 1000 किलोमीटर चलाने के बाद बीच में एक ना एक बार आपको जो chain को ल्यूब डाल देना चाहिए। अब क्लीनिंग की बात करें तो इन जनरल देखा गया है ये भी कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि भाई chain कितना ज़्यादा गंदा है, फिर भी 1500 से लेकर 2000 किलोमीटर चलाने के बाद एक बार अच्छी तरह से क्लीन करके अगर लुब्रिकेट कर दोगे तो वो चेन के लाइफ के लिए बेहतर होता है। उम्मीद है आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.